हेलो सो टेटनेर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो में आप लोग को Realme U1 और Honor 8X के बीच में एक फुल कंपैरेशन जो वो देने वाला हूँ जी हाँ अगर आप confused है इन दोनों स्मार्टफोंस के बीच में तो ये वीडियो आप देखते रहे हैं मैं आप लोग को इस वीडियो में इनकी performance से लेके display, battery, camera सब कुछ compare करके बता दूँगा और end में conclusion दूँगा कि दोनों में से आप लोग को कौन सा device जो वो better देखने को मिलता है याद रखना है comparison वीडियो आप लोग पूरा देखना बिना skip के और conclusion वाला part बिलकुल भी miss मत करना तो ही मैं आप लोग को fair opinion दूँगा तो ही आपको समझेंगा कि exactly मेरा बोलना क्या है जाड़ा रविस्टी करते हैं और फड़ा वट से इनकी comparison जो वो शुरू करते हैं अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe के लिजिए और साथ में ये bell icon भी दबा दिजिए ताकि आपको मेरे latest videos की notification जल्दी से मिल जाए तो यहाँ पर सबसे बिले शुरुआत करते हैं इन दोनों की design और build quality से यहाँ पर मैं सबसे बिले आप लोगो बता दू कि दोनों ही smartphone आप लोगो बहुत ही premium design के साथ में जो वो देखने को मिलता है और यहाँ पर सबसे बिले अगर मैं weight की बात करता हूँ तो Realme U1 आप लोगो 168 grams का मिलता है जबकि Honor 8X आप लोगो 175 grams पे मिलता है दोनों की thickness की बात करें तो Realme U1 आप लोगो 8 mm की जो वो thickness पर मिलता है जबकि Honor 8X आप लोगो 7.8 mm के पर मिलता है हाला कि दोनों ही phone काफी light weight है दोनों ही phone बहुत slim है तो यहाँ पर मैं आप लोगो ज़्यादा फर्क जो वो नहीं बता सकता हूँ रही बात यहाँ पर दोनों की design की तो आप लोगो पीछे की तरफ दोनों में एक बहुत ही premium design जो वो मिलती है यहाँ पर Realme U1 के अंदर आप लोगो एक polycarbonate back मिलता है जबकि जो finishing आपको दी गई ही वो glass के अंदर दी गई है और इसको बोलों कि यहाँ पर light pillar effects बोलते है ताकि आप अपने phone को जो tilt करते है तो आपके बहुत ही अच्छा effect यहाँ पर जो वो देखने को मिलता है रही बात Honor Atex के तो यह actually में आप लोगो एक glass back मिलता है यह polycarbonate नहीं बलकि आपको glass back मिलता है और इसमें भी आप लोगो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा effect मिलता है जब आप अपने phone को इस तरी के शिरी वो tilt करते है तो यहाँ पर जो Honor का Atex है वो आपको एकदम से glass back मिलता है जबकि Realme U1 में आपको polycarbonate मिलता है और finishing आपको यहाँ पर जो वो glass की दी गई है यहाँ पर बात करते हैं आप दोनों की display की यहाँ पर जो Realme U1 है इसमें आप लोगो 6.3 इंच की एक Full HD Plus की display मिलती है 19.5-9 का आपको जो वो aspect ratio देता है 90.8% आपको screen to body ratio मिलती है प्लस आपको Corning Gorilla Glass 3 की protection भी मिलता है यह एक IPS display और वैसे यहाँ पर आप लोगो screen to body ratio काफी ज्यादा मिलता है क्योंकि एक water drop notch वाली आपको display मिलती है display बहुत ही कमाल का है, brightness भी कमाल का है और आपको clarity भी वैसे काफी कमाल की देखने को मिलती है रही बात Honor की 8X की तो यहाँ पर आपको 6.5 इंच की जो वो display देखने को मिलती है यह भी एक Full HD Plus की आपको display मिलती है क्योंकि इसमें आपको water drop notch display नहीं मिलता है बलके एक छोटा वाला आपको यहाँ पर जो वो notch जो वो सामने की तरफ मिलता है इसमें भी आपने को Corning Gorilla 3 की protection मिलती है यह भी एक IPS display है और इसकी वी clarity वैसे आपको काफी दमदार जो वो देखने को मिल जाती है तो दोनों के यहाँ पर जो वो display की मामने में कहूँ तो दोनों ही winner है दोनों में Full HD Plus की है दोनों के अंदर आपने को Corning Gorilla 3 की protection मिलती है दोनों की display clarity काफी कमाल की है तो यहाँ पर मैं exactly कोई clear winner जो वो decide नहीं कर सकता हूँ यहाँ पर बात करते हैं performance की तो आपने को दोनों के अंदर वैसे काफी अच्छा processor जो वो देखने को मिल जाता है Realme U1 में आपने को latest MediaTek का Helio P70 वाला processor मिलता है जो कि यहाँ पर आपने को 12 NMP मिलता है आपने को dual 4G वोल्टी भी support करता है और इसके अंदर आपने को 2.1 GHz के उपर यह processor मिल जाता है साथ में यहाँ पर आपने को Mali का G72 MP3 वाला GPU मिलता है और यह 900 MHz के उपर आपको मिलता है अब यहाँ पर आप इस processor की वज़े से इस GPU की वज़े से gaming बहुत ही smooth कर सकते है Asphalt 9, PUBG मैंने high graphics में खिला हूँ मुझे बिलकुल भी यहाँ पर lag जो वो नजर नहीं आया था यहाँ पर इसका जो Android score आया था एक लाग पैतालीस हजार के असपस आया था तो मेरे सबसे बहुत ही impressive score ही considering the price रही बात Honor की 8X की तो आप लोगों यहाँ पर इसके अंदर latest Kirin का 710 वाला processor मिलता है और यह भी एक 12NM वाला processor है और dual 4G वोल्टी support करता है और 2.2 GHz के उपर आपको जो clocked मिलता है इसका जो GPU आपको मिलता है वो माली का G51 MP4 वाला मिलता है लेकिन यह 650 MHz के उपर clocked है जबकि P70 वाला GPU वो 900 MHz के उपर है तो यहाँ पर GPU को जो performance है वो P70 में थोड़ा सा बेटर है compared to Kirin के 710 के यहाँ यहाँ पर इसका जो Android score आया था वो 140,000 के असपास आया था तो यह 5000 कम आया था compared to P70 के तो यहाँ पर परफॉमेंस की बात करता है तो दोनों ही processor आपको वैसे काफी सही मिलता है लेकिन P70 compared to जो चीज़ हमने यहाँ पर भी प्रोटिस क्या है उससे आप लोगो 700 से बैटर देखने को मिलता है बात करते हैं कि यहाँ पर बैटरी के तो आप लोगो Realme U1 में साड़े 3000 mhk जो बैटरी देखने को मिलते है जबकि Honor की ATX में आप लोगो 3750 mhk जो बैटरी मिलती है तो यह जो बैटरी केपैसिटी Honor 8X में आपको मिलती है यह 7% ज्यादा है compared to Realme U1 के तो यहाँ पर अभी बैटरी की केपैसिटी तो आप लोगो Honor 8X में वैसे ज्यादा मिलती है लेकिन अभी मैं सोच रहा हूँ कि दोनों का एक in-depth टेस्ट करूँगा dual rear facing camera मिलता है F2.2 का आपको aperture मिलता है जबकि आपको Honor 8X में 20 प्लस 2 Mbps का dual rear facing camera मिलता है F1.8 का आपको जो आपरचर मिलता है यहाँ पर मैंने कुछ camera picture screen के जो वो click किये थे आप देख सकते हैं आपके सामने है दोनों के दर आपको बैसे काफी कमाल की picture जो देखने को मिल जाती है लेकिन जो Honor का 8X है यहाँ पर इसके जो detailing है वो थोड़ी सी better है Realme U1 से प्लस यहाँ पर यह जो picture निकल के आती है Honor 8X की थोड़ी सी warm ज्यादा है compared to Realme U1 के रही बात यहाँ पर selfie की तो यहाँ पर मैं ज्यादा कुछ बात नहीं करूँगा Realme U1 आप लोगो 25MP की selfie देता है Sony का IMX 576 वाल आपको sensor मिलता है F2.0 का आपको aperture मिलता है और Honor का 8X है यह आप लोगो 16MP की selfie देता है आप दोनों के यहाँ पर जो selfie है वो बहुत ही अच्छी निकल के आई है लेकिन यहाँ पर जो detailing आपको मिलती है जो color आपको देखने को मिलता है वो Realme U1 में काफी better मिलता है compared to Honor 8X के और अगर आप तोलगा से zoom कर देते तो आपको वहाँ पर साफ साफ पता चल जाएगा कि Realme U1 के जो detailing है जो clarity है वो आप लोगो better मिलती है compared to Honor 8X के तो camera के मामले में यहाँ पर rear के अंदर Honor 8X तोड़ा सा better perform किया है तो selfie के अदर यहाँ पर Realme U1 ने जो वो better perform किया है यहाँ पर में कुछ और important features की बात करता हूँ इन दोनों phones से regarding तो आप लोगो दोनों के अंदर यहाँ पर triple slot मिलता है यानि कि दोनों में आप लोग जो दो SIM card और एक dedicated microSD card लगा सकते है दोनों में आपको यहाँ पर dual 4G voltage का support मिलता है दोनों में fingerprint scanner और face unlock का जो आपको support मिलता है दोनों में आप लोगो Android 8.1.0 मिलता है लेकिन Honor का Atex आपको इनका EMUI के पर मिलता है जबकि Realme आपको Color OS के पर जो वो देखने को मिलता है साथ में Honor का जो Atex में आप लोगो LED notification light भी मिल जाती है लेकिन यहाँ पर Realme U1 में आप लोगो नहीं मिलती है तो यह चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखने पड़ेगी तो finally यहाँ पर बात करते है conclusion की और अभी यह वाला part बिल्कुल भी skip मत करना मैं आप लोगो यहाँ पर बता दूँगा कि Realme U1 और Honor 8X में से आप लोगो कौन सा डिवाइस चीज़ वो बैटर देखने को मिलता है सबसे पहले यहाँ पर दोनों के अंदर जो चार अलग अलग difference मिलते है जो आप लोगो जानना बहुत ही ज़रूरी है शुरुआत करते है Honor 8X में तो यहाँ पर इसके अंदर जो आपको rear camera मिलता है honestly वो आप लोगो Realme U1 से जो बैटर देखने को मिलता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि Realme U1 का camera बक्वास है जैसे कि लोग यहाँ पर portrait कर रहे है बिल्कुल भी नहीं इसका Realme U1 का camera जो आपको decent देखने को मिलता है खराब बिल्कुल भी नहीं है लेकिन Honor 8X का Realme U1 से आपको थोड़ा better camera देखने को मिल जाता है Honor 8X में आपको glass bag देखने को मिलता है Honor 8X में आपको LED notification light मिल जाती है और Honor 8X में आपको bigger battery मिलती है जो की 7% ज्यादा है Realme U1 से यह 4 point है Honor 8X के जो आपको better देखने को मिलती है Realme U1 से Realme U1 में आपको भी 4 point मिलते है better जो आपको Honor 8X से देखने को मिलता है सबसे पहला उसका 25 mega pixel वाला जो वो selfie camera है जो बहुत ही बड़ी बात है और बहुत ही अच्छी clarity आपको देखने को मिलती है दूसरी बात है कि Realme U1 में आपको 3 GB RAM और 32 GB वाले variant मिलता है जो Honor 8X में आपको नहीं मिलता है Honor 8X का जो base है वो 464 से start होता है जो की 15,000 का है Realme का जो 32,000 वाला है वो आप लोगो यहाँ पे 12,000 का मिलता है तो 12,000 में यह बहुत ही value for money phone है जो P70 का processor और साथ में आपको 25,000 की camera भी मिलता है तो मेरे सब से बहुत ही बढ़ी बात है दूसरी बात है कि इसका जो display है वो Honor 8X से better है क्योंकि यह water drop notch display के साथ में आपको मिलता है और finally यहाँ पे इसका जो processor है वो आप लोगो केरिन के 710 वाले से जो थोड़ा better देखने को मिलता है तो यह जो 4 point है Realme U1 की वो आपको better मिलती है Honor 8X की जहाँ पे Honor 8X की भी कुछ points है जो आपको Realme U1 से better मिलती है तो यह मेरा observation था जो मैं आपको fair opinion दे दिया हूँ और conclusion की बात करता हूँ मैंने इसाब से अगर आपकी price 12,000 की है तो Realme U1 आपको एक best smartphone है जो आपको उस price में मिलता है बाकि 15,000 की अगर आपकी price है तो दोनों में से आप कोई भी phone consider कर सकते है दोना ही phone आपको काफी better देखने को मिल जाते है इतना ही है दोस्तों इस वीडियो के अदर आगर आपको मेरी fair opinion पसन आईए मेरे comparison पसन आया तो जरूस इस वीडियो को like करिए मैं बहुत सारे इसे comparison videos future में लाता रहूँगा और आप लोगों को ऐसे अपड़ेट करता रहूँगा मिल्ते आपको लटों में एक नवड़को साथ तिल इन वे ग्रेत दे and always keep smiling